Hey guys, welcome back to my channel. अपना सपनों को पूरा करना, छोटे छोटे ख्वाहिशों को जीना और अपने बलबूते पे कुछ करना, उसका तो मज़ा ही अलग है। मैं अपने लिए जब कुछ करती हूँ, कुछ लेती हूँ, खुद को पैम्पर करती हूँ, तो मुझे बहुत खुशी होती है क्योंकि वो मैं खुद कर रही हूँ अपने पैसों से। सो मुझे बहुत प्राउड फील होता है। और ये चीज़ करने के लिए ना मैंने बहुत मेहनत किया है, मैंने बहुत बहुत मेहनत किया है। मेरा बहुत ही स्ट्रगल रहा है तीन चार साल, बट स्ट्रगल से, हार्ड वर्क से आज मैंने एक मुकाम हासिल किया है। ज़्यादा तो बड़ा कुछ नहीं, पर इतना कि मेरा हर सपना मैं पूरा कर सकती हूँ। सो हर एक लड़की को अपने पैरों पे खड़ा होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चाहे आप अपने पर्स से जब दस रुपया भी निकालोगे ना, तो वो आपका पैसा है, आपके पापा का नहीं है या फिर आपके हस्बैंड का नहीं है। सो गाइस, मैं आ गई हूँ तनिष्क। यस, आज मैं तनिष्क से शॉपिंग करने वाली हूँ और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। I love gold. Gold में इन्वेस्ट मैं हमेशा से करती हूँ जब से मैं थोड़ा पैसा कमाने लगी, जब से मेरा जॉब लगा है। Because gold है ना जो आपकी मुसीबत के टाइम पे आपका काम आता है। जैसे कि मैं अकेले रहती हूँ ना, मेरा फैमिली है ना कोई फ्रेंड्स है ना कोई भी है, और समटाइम ऐसा होता है कि फैमिली के टाइम पे भी उस टाइम पे पैसा ना हो तो आप कहाँ से आपका पास पैसा होगा। तो गोल्ड अगर आपके पास हो तो इमरजेंसी में आपका काम भी आता है। एंड ये जो डायमंड जो है, जो टॉप्स मैं पहन रही हूँ, यहाँ के जो दीदी है, तनिषा दीदी उनका नाम है, तो वो मुझे दिखा रही थी क्योंकि जान पहचान हम लोगों का बहुत पहले से है। मैं यहाँ पे ढाई साल से मैं आ रही हूँ, तो अभी जान पहचान हो गया है। तो वो मुझे बता रही थी कि तुम टॉप्स ले सकते हो, ये अच्छा है, पर मेरा इतना बड़ा मुंह है और इतना छोटा सा डायमंड छुप जा रहा है और डायमंड ना मुझे समझ में नहीं आता है कुछ। सो मुझे गोल्ड ही अच्छा लगता है, मैं गोल्ड ही लेती हूँ। और मुझे उतना शौक भी नहीं है डायमंड का, सच बोलूँ तो। और I think middle class family की जो लड़कियाँ होता है उनको उतना डायमंड का शौक भी नहीं होता है। I think, I mean मैं अपना बात बता रही हूँ, किसी और का नहीं बता रही हूँ। ओके सो यस, तो उसके बाद मैंने अपने लिए bracelet देख लिया, उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और मैंने हाथों में पहन भी लिया, आप लोग देख सकते हो। एंड ये बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगा है। अब मैं सेकेंड फ्लोर में जा रही हूँ, कान के लिए मैं टॉप्स थोड़ा सा कुछ देख लेती हूँ डिज़ाइन जो मुझे अच्छा लगे रेगुलर वेयर के लिए।
कान में ज़्यादा मैं लॉन्ग कुछ पहनती नहीं हूँ, छोटा छोटा सा ही बूंदे में पहनती हूँ और ऑफिस वेयर में, डेली वेयर के लिए मुझे छोटा छोटा अच्छा लगता है। इसके लिए बहुत सारा डिज़ाइन अच्छा अच्छा देखा मैंने, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। उसमें से एक मैंने सिलेक्ट किया है, वो मैं पहन के देख रही हूँ। और आप लोगों को पता है, मैं अगर एक हफ्ता कान का नहीं पहनूँ ना, तब अगर मैं पहनती हूँ तो मुझे दर्द होना शुरू हो जाता है। ये मेरे साथ हमेशा से ही होता है। और मेरा फर्स्ट पियर्सिंग करवाया था मेरी फुप्पी ने, वो भी सुई धागा से, मुझे आज भी याद है। और तब मैं एकदम छोटी थी, स्कूल भी नहीं जाती थी। एंड अभी मैंने टॉप में जो पियर्सिंग करवाया था वो मैंने पार्लर से करवाया था। और ये कैसा लग रहा है आप लोग बताना, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि मेरे फेस में भी अच्छा लग रहा है। सो गाइज़, earring मेरा सिलेक्ट हो चुका है, मैंने डन कर दिया है क्योंकि सब कोई बोल रहा था कि मेरे फेस में अच्छा लग रहा था, मैं ऑफिस में रेगुलर में मैं इसको आराम से यूज़ कर सकती हूँ, तो मैंने इसको ले लिया है। सो, मेरा दोस्त को यहाँ पे पैटर्नियम का bracelet चाहिए था, तो मुझे बोला कि तू पसंद करके दे, तो मैं हम दोनों मिलके देख रहे थे कि कौन सा अच्छा लगेगा। सो गाइज, मेरे तनिष्क में शॉपिंग हो चुका है, ऑल डन। एंड मैंने अपना bracelet नहीं लिया है क्योंकि थोड़ा लूज़ हो रहा था, मुझे डर लगता है लूज़ चीज़ें पहनना गोल्ड का खास करके, तो मैंने बोला मेरा नाप का थोड़ा सा टाइट करके मुझे दो दिन बाद दिया जाएगा वो। और मैं वहाँ से निकल के आ गई हूँ zudio में। फर्स्ट टाइम मैं zudio विज़िट कर रही हूँ और मैं आई हूँ Kolkata के पार्क स्ट्रीट zudio ब्रांच पे। ये मेरा फर्स्ट विजिट है एंड मैं आते ही खुश हो गई। मैंने बहुत सुना था कि zudio का कलेक्शन अच्छा होता है और सस्ता होता है। यहाँ पे जितना मैंने अभी तक देखा है एक हज़ार के अंदर सारे चीज़ें, और यहाँ का टी शर्ट, नाइट सूट बहुत ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में मिल रहा है। तो जो लोग स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं या फिर ऑफिस जाते हैं, उन लोगों के लिए अच्छा है। और स्कूल कॉलेज गोइंग गर्ल जो लोग टीनेजर है ना, उन लोगों के लिए परफेक्ट है, बिकॉज पॉकेट मनी उतना होता नहीं है, बट स्टाइलिश और थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी का अगर कुछ चाहिए तो zudio में आके शॉप आराम से कर ही सकते हो। सो, यहाँ पे मैंने बहुत सारा ड्रेस भी देखा, बहुत ज़्यादा प्यारा प्यारा ड्रेस था।
कुछ कुछ चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा एंड मैंने शॉपिंग भी कर लिया है दबा के। एंड शॉपिंग होने के बाद मैं चली अब पेट पूजा करने के लिए। तो मैं आ गई हूँ कैफ़े और यहाँ पे मैंने ऑर्डर बहुत सारा चीज़ दिया है, ख़ास करके ब्रेड। यहाँ का ब्रेड मैं लेके जाती हूँ, मल्टीग्रेन ब्रेड रहता है, बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। वॉशरूम से मैं फ्रेश होके आ गई। अब मैं वेट कर रही हूँ अपने खाने का। मैंने ऑर्डर दिया है, मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगा है। मैं ब्रेकफास्ट करके मैं घर से निकली थी, बहुत ज़्यादा मुझे भूख लगी है। और यहाँ पे ना मैं अपने घर के लिए कुछ कुछ चीज़ें मंगवाई थी ताकि मैं घर लेके जा सकूँ। यहाँ पे मल्टी ग्रेन ब्रेड मैंने मंगवाया था, बहुत अच्छा होता है, बिल्कुल भी मैदा नहीं होता है, बहुत फ्रेश रहता है एंड बहुत लॉन्ग डेट रहता है ताकि आप पूरा कम्प्लीटली इसको फिनिश कर पाओ। सो ये एक चीज़ मुझे अच्छा लगता है। तो जब भी मैं इस साइड में आती हूँ मैं पिकअप कर लेती हूँ और इनका ब्रांच तो वो तीन चार जगह पे है तो मैं ले लेती हूँ। स्विगी में भी अवेलेबल है तो मैं ऑर्डर करके भी मंगवा लेती हूँ। और यहाँ पे मफल मिलता है, तब यहाँ पे कप केक मिलता है जो कि मैदा नहीं होता है, शुगर फ्री रहता है। थोड़ा सा मतलब एक्सपेंसिव है बट कभी-कभी तो खाया जा सकता है। तो मैं अपना मन को ना नहीं मारती हूँ, मैं खा लेती हूँ ताकि मैं सेटिस्फेक्शन भी रहे कि हाँ भाई थोड़ा अच्छा चीज़ें भी खा रही हूँ, क्योंकि क्रेविंग तो सबको ही होता है ना कुछ ना कुछ खाने का। और मैं स्वीट और मैदा को इग्नोर ही करती हूँ बहुत ही लॉन्ग टाइम से, जब से मुझे पीसीओडी हुआ था। बट अभी जब सब कुछ ठीक है तो मैं कभी-कभी सोचती हूँ कि अभी मुझे थोड़ा-थोड़ा करके स्वीट, मैदा ये सारी चीज़ खाना चाहिए, क्योंकि लाइफ है तो ये सारी चीज़ थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी करना चाहिए, अपने आप को इतना ज़्यादा पनिश भी नहीं करना चाहिए। सो अब से मैं ट्राई करूँगी। मेरा हार्मोनल प्रॉब्लम की वजह से इतना ज़्यादा डर गई थी कि सब कुछ ऑफ कर दिया था, बहुत सालों से, पाँच छः साल हो गया ये सारी चीज़ चल रहा था। बट now अब मैं सोच रही हूँ सब जब ठीक है तो मैं थोड़ा बहुत चीज़ों को अब खाऊँ, क्योंकि बहुत सारा चीज़ें ना छोड़ देती हूँ, खा नहीं पाती हूँ डर के कि इसमें मैदा है, इसमें शुगर है। बट अब जब सब ठीक है तो बहुत सारा टेस्टी टेस्टी चीज़ें दुनिया में हैं तो मुझे भी खाना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी कितनी दिन की है, अभी नहीं खाएंगे तो कब खाएंगे। सो अब से मैं ट्राई करूँगी। और ये जो केक है चॉकलेट केक, ये पूरा पूरी मैदा फ्री है। यहाँ पे आलमंड का फ्लावर यूज़ किया हुआ है एंड जैगरी, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। एंड आ गया है मेरा पास्ता। ये पास्ता सूजी का भी नहीं है, ये पास्ता मैदा का भी नहीं है, ये पास्ता आटा का है। एंड दिखने में तो बहुत ज़्यादा यम लग रहा है, खाने में कैसा लग रहा है खाना खा के ही पता चलेगा। एंड खाने में भी उतना ही स्वाद है, बहुत ही टेस्टी है।
ये कैफ़े जब भी मैं आती हूँ, ये कैफ़े बहुत ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करता है, बहुत यम रहता है खाना। एंड सबसे अच्छी बात होती है यहाँ पे ना बहुत सारा बुज़ुर्ग जो मतलब जो आंटियाँ है या फिर जो दादू नानी लोग हैं, दादी लोग हैं, वो लोग भी आते हैं क्योंकि सबको ही कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहता है, हेल्थ इशू रहता है, थायराइड रहता है, बीपी रहता है, बहुत सारा चीज़ें रहते हैं, शुगर रहता है। और इस कैफ़े का सबसे अच्छी बात है यहाँ पे ना आपको मिलता है, आपका डाइट के हिसाब से खाना मिलता है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है जैसे मैंने पहले भी बोला है, बट मिल जाता है, शुगर फ्री मिल जाता है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है उस हिसाब से आप बोलोगे तो उस हिसाब से वो लोग भी आपको हेल्प करता है कि आपको कौन सा चीज़ें लेनी चाहिए। तो यहाँ का ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और मैंने दबा के खाया क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा भूखी थी, तो मैंने सब कुछ ठूँस लिया।
Three days later.
हे गाइस, आज मैं तीन दिन बाद फिर से ब्लॉग को कंटिन्यू कर रही हूँ और आज मैं लेके जाने वाली हूँ आप लोगों को फिर से शॉपिंग में। आज मैं फिर से शॉपिंग में जा रही हूँ और मैं रेडी हो चुकी हूँ, बैग भी ले लिया है, फ़ोन भी ले लिया है, ऑल सेट। चलो अब चलते हैं। एंड शाम भी हो गई है। और सुनो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो, घर से मैं निकल चुकी हूँ और मैं आज आ गई हूँ गोरिया हाट में। न्यू zudio ओपन हुआ है, फिर से मैं zudio आ चुकी हूँ। एक दिन में क्या zudio गई, मैं तो zudio को फ़ैन बन गई, मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा। तो मैंने सोचा जो अभी न्यू ब्रांच ओपन हुआ है वहाँ पे क्यों ना जाया जाए, वहाँ पे क्या कलेक्शन है थोड़ा सा देख लूँ। सो, जो मैं पाकी स्ट्रीट में गई थी वहाँ का कलेक्शन पूरा डिफरेंट था और यहाँ का कलेक्शन पूरा डिफरेंट है। और यहाँ पे तो प्रोडक्ट भी मिल रहा है, मतलब यहाँ पे बॉडी वॉश है, मेकअप का चीज़ें मिल रही है, lip gloss, lip gloss, lipstick, हर एक चीज़, और इतना ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में मिल रहा है। सो जो टीनेजर हो, अगर वीडियो देख रहे हो तो आप लोग आके यहाँ पे शॉपिंग कर सकते हो। इससे आप लोगों को पैसा बहुत ज़्यादा सेव हो जाएगा और आप लोगों का काम भी चल जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारा स्किन केयर प्रोडक्ट भी मिल रहा है, पर मैं यही आप लोगों को सजेस्ट करूँगी, मैंने अच्छे से देखा जो इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे यूज़ किया है वो आपके स्किन के लिए उतना भी अच्छा नहीं होगा, ना आपको कुछ बेनिफिट मिलेगा। तो स्किन केयर प्रोडक्ट मत लो, बट ये मेकअप, चप्पल या फिर ड्रेस, ये सारे चीज़ आप लोग ले सकते हो। और यहाँ पे जो इन वेयर का जो सेक्शन था, मैं देखते ही एकदम खुश हो गई। इतना बढ़िया कलेक्शन था, इतना अच्छा मटेरियल का हर एक चीज़ मिल रहा था। सो मैंने ले लिया है। अब मैं जा रही हूँ ऊपर बिलिंग करने।
बिलिंग करने के बाद कुर्ती सेक्शन मुझे दिखा तो वहाँ पे जो सारे कुर्ती थी, जो कलेक्शन थी तो उतना कुछ मुझे खास लगा नहीं। सो मैं निकल गई शॉपिंग करके। zudio से निकल के मूवी देखने आ गई क्योंकि ये मूवी मुझे दिखना था और बहुत प्यारा मूवी है।
The next day.
Next day मैं जल्दी से उठ के ब्रेकफास्ट कर लिया, नहा लिया। उसके बाद मैं आ गई जिम पे क्योंकि दो दिन से मैं जिम नहीं आई थी, पर घर पे मैंने वर्कआउट कर लिया था और आज मेरा लेग डे था तो बहुत मैं थक भी गई हूँ, मेरा शक्ल से दिख ही रहा होगा। जिम से आने के बाद कुछ काम था, वो सारी चीज़ मैंने कर लिया। अब मैं फ्री थी तो इसलिए मैं जा रही हूँ अपना GOLD bracelet लेने और earrings लेने। सो मैं तनिष्क आ चुकी हूँ। पेपर वर्क जितना था वो सारी चीज़ डन हो चुका था, पहले ही हो चुका था, पर आज मुझे रिसीव हो चुका है। और आज मैं लेने वाली हूँ अपना bracelet जो मुझे थोड़ा सा लूज़ हो रहा था, वो उन्होंने सब ठीक कर दिया है। एंड मैं bracelet और रिंग दोनों लेके जाऊँगी। इसमें ये सारे प्लांट को मैं आर्टिफिशियल समझ रही थी, बट ये ओरिजिनल है और कितना अच्छे से यहाँ का मेंटेनेंस किया हुआ है, देख के ही दिल खुश हो गया। और थोड़ा टाइम लग रहा था इसलिए मैं कॉफ़ी पी रही थी क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी, क्योंकि मैं कल रात भर जाग के कुछ काम था वो सारी चीज़ मैं कर रही थी। एंड सारे चीज़ डन हो चुका है, फिर से एक बार रीचेक हो रहा है। एंड फाइनली सब कुछ डन हो चुका है और मेरे हाथ में आ गया है मेरा product. I am so happy, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। सो यही था मेरा पूरा एक हफ्ता से छोटा-छोटा मैंने क्लिप शूट किया जो मैंने एक हफ्ते में किया है। आप लोगों के साथ मैंने अपना खुशियाँ SHARE किया। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताना। एंड vlog अच्छा लगे तो vlog को SHARE करना, LIKE करना, SUBSCRIBE करना। फिर मिलते हैं, बाय।